हेलो फ्रेंड्स, आप सबका फिर से स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों, Aadhar card का एक नया पोर्टल लॉन्च किया गया, नया वेबसाइट लॉन्च किया गया, जो कि बहुत ही अच्छा वेबसाइट बनाया गया है, जिसमें बहुत सारे नए नए फीचर को ऐड किया गया है, जो कि आपको U I D A I dot G O V dot in पर आपको देखने को नहीं मिलता। वो सारे फीचर को आपको इस वेबसाइट में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, इस वेबसाइट के बारे में पूरा डिटेल जानने के लिए वीडियो को प्लीज़ पूरा अंत तक जरूर देखिए, पूरा जानकारी आपको मिलने वाला है और प्रॉपर जानकारी मिलने वाला है, इसलिए प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट जरूर करेंगे, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अभी अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, नए वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्लिक करके आप इस पेज पे डायरेक्ट आ सकते हैं। तो कुछ इस तरीके का नया वाला वेबसाइट का लुक है। इसमें आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो सारे फीचर को यहाँ पे हाईलाइटेड किया हुआ है। पुराने वेबसाइट में ये सारा फीचर तो है पर हाईलाइटेड नहीं किया हुआ है, इसमें पूरा हाईलाइटेड किया हुआ है, इसमें यूज़ करना और आसान कर दिया गया है। देखिए, सबसे पहले इसमें फीचर का बात करें तो डाउनलोड आधार का ऑप्शन है, Aadhar card को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद order Aadhaar PVC card, PVC card को ऑर्डर कर सकते हैं और उसका स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। और इनरोलमेंट एंड अपडेट का स्टेटस चेक कर सकते हैं कि मेरा आधार अभी अपडेट हो गया या फिर नहीं, अगर अपडेट कराए हैं तो तभी चेक कर सकते हैं। उसके बाद लोकेट इनरोलमेंट सेंटर, और अपने आसपास में आधार इनरोलमेंट सेंटर पता कर सकते हैं कि कहाँ पे है नज़दीक में, वहाँ पे आप अपने Aadhar card में सुधार करवा सकते हैं या फिर नया Aadhar card जिसका नहीं है उसका वहाँ पे बना भी सकते हैं। उसके बाद है book and appointment, appointment book करने का ऑप्शन है। ये सारा फीचर पुराने वाले वेबसाइट में भी था। उसके बाद है retrieve lost forgotten E I D U I D, अगर आपका Aadhar card गुम हो चुका है, उसका नंबर आपको नहीं पता है तो उसको यहाँ से पता कर सकते हैं। ये फीचर भी पुराने वेबसाइट में था, लेकिन ये सब हाईलाइटेड नहीं होता था। उसके बाद है वेरीफाई ईमेल मोबाइल, तो अगर आपको नहीं पता है कि मेरा कौन सा नंबर Aadhar card से लिंक है या फिर कौन सा ईमेल Aadhar card से लिंक है, इसको चेक करना चाहते हैं तो चेक कर सकते हैं। अलग-अलग नंबर से ट्राई करेंगे तो जिसमें आपका टिक मारा हुआ आ जाएगा, उससे पता चल जाएगा कि ये वाला नंबर आपका आधार नंबर से लिंक है या फिर ये ईमेल आपके आधार से लिंक है। तो इस तरीके से आप पता भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको कोई Aadhar card दे रहा है और उसका नंबर दे रहा है और पता करना चाहते हैं कि ये आधार नंबर सही है या फिर नहीं, तो यहाँ से वेरीफाई आधार पे क्लिक करके उसको वेरीफाई कर सकते हैं। उसके बाद है लास्ट वाला ऑप्शन है लॉक अनलॉक आधार, अपने Aadhar card के सर्विस को लॉक भी कर सकते हैं। वो कैसे होता है अभी आपको दिखा देते हैं। इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपने लॉक यूआईडी, अपने Aadhar card के नंबर को लॉक कर सकते हैं। कहीं भी यूज़ किया जाएगा आपके Aadhar card के नंबर को तो वहाँ पे इनवैलिड बताएगा, क्योंकि वो नंबर लॉक हो चुका है। इसके साथ ही साथ बहुत सारे लॉक करने का फीचर होता है, अपने बायोमेट्रिक फीचर को बंद कर सकते हैं। कहीं भी आप अंगूठा लगाएंगे तो काम नहीं करेगा। तो इस तरीके से लॉक करने का बहुत सारा फीचर होता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई दिक्कत है या फिर कोई कन्फ्यूज़न है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उसका रिप्लाई हम ज़रूर करेंगे। और आप इसी तरीके से किसी अगले टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उसके ऊपर वीडियो ज़रूर लेके आएंगे। तो चलिए चलते हैं, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में।